दोस्तों ऐसा लग रहा है कि हमारे देश में भी अपाची हेलिकॉप्टर को टकर देने वाला एक हेलिकॉप्टर बनने जा रहा है लाइट कॉमबेट हेलिकॉप्टर को बनाने के बाद हिंदोस्तान ऐरोनाटिक्स लिम्टेड अब एक मीडियम वेट कैटिगरी के दस से बारा टन के वजन वाले एक आमड हेलिकॉप्टर को बनाने जा रही है जो की अपाची को भी टकर दे सकता है एक एमबिशियस प्रजाइट के तौर पर जो की स्टाटिजिक सिंदिफिकेंस का होगा इंडिया की बड़ी एरोस्पेस कमपनी हिंदोस्तान ऐरोनाटिक्स लिम्टेड ने एक दस से बारा टन के अटैक हेलिकॉप्टर को बनाने के उपर ग्राउंड वर्क शुरू कर दिय है यह हेलिकॉप्टर 2027 तक बन कर तयार हो जाएगा यह हेलिकॉप्टर दुनिया के बहुत ताक्तवर मीडियम लिफ्ट मिल्टरी चॉपर्स के साथ कंपेरेबल होगा जैसे की बोईंग का अपाचे हेलिकॉप्टर हेल के चेर्मेन और मेनेजिंग डिरेक्टर आर माधवन ने कहा है कि इस प्रजेक्ट का मकसद हर साल 4,00,00,00 क्रोड से जादा के होने वाले मिल्टरी हेलिकॉप्टर के इंपोर्ट को रोकने के लिए है एक इंट्रिव्द में माधवन ने बताया कि हचेल ने एक हेलिकॉप्टर को बिनाने का प्रेलिमिनरी डिजाइन पुरा कर लिया है हमरा इनिशिल प्लैंड जाने की शुरुवाती प्लैंड ये है कि हम इस हेलिकॉप्टर के 500 जूनिट्से प्रेडिूस करेंगे इसका पहला प्रोट टाइप 2023 तक रेडी हो जाएगा अगर इस प्रोजेक्ट को गुवर्मेंट इस साल अप्रोब कर देती है इंडिया एक बड़ा प्रोजेक्ट शुरू करने वाला है जिससे वो अपने MI-17 हेलिकॉप्टर की फ्लीट को रिप्लेस करेगा ये हेलिकॉप्टर 10-12 टन की कैटेगरी का होगा MI-17 हेलिकॉप्टर इंडियान रिश्या से खरीदा है H.E.L. के चीफ का कहना है कि उन्हें 9600 क्रोड की जुरूत है इस नए हेलिकॉप्टर की डिजाइन और इसके पहले प्रोड़ टाइप को प्रोड्यूस करने के लिए उनका कहना है कि अगर हमें 2020 में अप्रोड मिलता है तो हम पहला चॉपर 2027 तक कंप्लीट तक बना देंगे और हम इस हेलिकॉप्टर के 500 यूनिट्स तक बना चाहते हैं ये एक बहुत बड़ा प्रजेक्ट है जिसके उपर हम काम कर रहे हैं एक military expert ने describe किया है कि ये H.E.L. का तेजस military aircraft के बाद सबसे बड़ा प्रजेक्ट है H.E.L. का कहना है कि अनोंने preliminary design पूरा कर लिया है वो और वो Air Force और Navy के साथ इसके उपर बादचित कर रहे हैं ये 10 से 12 तंड कैटेगरी वाला हेलिकॉप्टर सिमिलर प्लाटफॉर्म पर दो बेसिक स्ट्रक्चर्स वाला होगा एक नेवल वर्जिन बनेगा जो की आर्मी और एर फोर्स के हेलिकॉप्टर से अलग डाइमेंशन्स वाला होगा उनका कहना है कि जैसे हमने लाइट कॉमबेट हेलिकॉप्टर को ध्रू प्लाटफॉर्म से डिवैल्प किया है ऐसे ही एक सिमिलर 10 से 12 तंड कैटेगरी वाले हेलिकॉप्टर को बनाया जा सकता है जो की अपाचे हेलिकॉप्टर की टक्कर का हो ये नया हेलिकॉप्टर ट्विन इंजिन से पावर्ड होगा और ये ब्लेड फोल्डिंग आप्शन्स के साथ आएगा तांकि इसे शिप डेक आपरेशन्स के उपर अच्छी तरह आपरेट किया जा सके जो रोल्स इस नया हेलिकॉप्टर के लिए प्लैन किये गए हैं वो ये हैं कि ये एर अरसॉल्ट को स्पोर्ट को स्पोर्ट को स्पोर्ट करेगा और कॉमबेट लोजिस्टिक्स के स्पोर्ट करेगा और कॉमबेट सर्च एंड रेस्क्यू जैसे ऑपरेशन्स को स्पोर्ट कर खैकवून हैं, और हैंने 2022 से हैं सुझ है रेप्ड शूरो कि चाहेगा, ह इच और पकोंगिक हेलिक्थ और अर्मिली काौप्टर है, अटमी म्डकोंट रेप्याइजा और इंडिया में ही डिफेंस प्रड़क्ट्स की मैंस्फेक्ट्रिंग शुरू कर सके इंडियन एर फोर्स ने हाल ही में 22 अपाचे गार्डियन अटैक हेलिकॉप्टर्स बोइंग से ख्रीदे हैं जे एक मल्टी बिलियन डॉलर डील थी इसके साथ ही आर्मी ने भी 6 अडिशन शुर्ट चॉपर फलीट की बेकबोर्न है इसे रेप्लेस करने के लिए इंडिया को बहुत ज़्यादा नमबर्स में नए हीलिकॉप्टर्स की जुर्थ होगी इसी नीड को पूरा करने के लिए H.A.L. काम कर रहा है और अपने नए हेलिकॉप्टर को डिवेल्प कर रहा है तो दोस्तो अभी देखना ये होगा कि H.A.L. दोबरा ये डिवेल्प किया जा रहा हेलिकॉप्टर कितना रोबस्ट याने के कितना मजबूत और पावर्फुल होता है तो दोस्तो इस हेलिकॉप्टर के उपर नई अपडेट्स जानने के लिए आप हमारे कैनल के साथ बने रहें थैंस पर वाचिए इस वीडियो प्लीस लाइक शेर और सब्सक्राइब जैहंद वंदे मातरो